पर रहा है कि हम संतों स्यादव मधहवनी से बोल रहा है सब हम दुर्गा जी के मूर्ती जो है ज्यक्टर पुलाद का रूर पर लाए और उसके बाद साइट करा रहा थे है गाड़ी को सब तक सिपाहजी दारूपी करके उधर साए और आकशक के अहम को मोटरसाइकल से धाका मरती है थाका मरने के बाद जैए उनके पास कि पूछने के लिएका आप हम आदमी को देखकर गाड़ी चला है जो हमें धाका लग गया हमें घृघ लगा है चुट लगा ह को को इसके बाद सहोर रहे हैं और प्रियाश करने की बाद प्रियाशोद में वहींद से खाए उस समें एक डिया गिया। कि सिपाही से धता लगया था एक आड़ी को और उसके बाद मार पीट हुई है जिसमें एक होमगार्ट का हाथ तूट गया और उसका सर भी भटा हुआ है इस संबन में सिपाही की ओर से मुकदमा कायमी और उसमें गिरफतारी के प्रयास किया रहे हैं कुछ लोग दिरुफतार भी किया जा चुकी है एक कहानी अब यह भी आ रहे है कि सिपाही की गल्ती से यह मार पीट शुरू हुई है तो उस बात में अभी तक मेरे पास कोई आदिकारिक रूप से शिकायत प्राप्त नहीं हुई है प्राप्त होती है तो उस पर निश्वक्ष चार्च होगी और यदि मेरा सिपाही दोशी पाये लाता है तो उसके रूप भी कारवाही होगी जी नमसाब वीडियो में दिख रहा है कि सिपाही जी और उनके बीच में कुछ विवाद हो रहा है तो क्या ये जहिज से नहीं बनते हैं कि आप जी आप एक अलाजिकारी है तो आप कठ उस वीडियो के आधार पर कुछ करवाईया बनते है जैसा कि प्रीट पर करवाईया हो चुकी है पर कारवाही के लिए हमारे सिपाही में पहरीर देती है, यदि दूसरा पक्ष कुछ मुझे लिग के शिकायद देता है, तो उस पे भी कारवाही होगी है, क्यूंकि विडियो बहुत बनते हैं, कब नहां स्प्लाइसिंग होती है, कब जोडा जाता है, वो तब सबस्च होगा यदि बैचा जब बच्वाच को कुछ जांच में।